नमस्ते friends and welcome to another session of Quick Fix Pro. आशा करता हूँ आप सभी लोग अपने घरों पे स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज हम बात करने वाले हैं गाड़ी की lamination के बारे में। बहुत सारे लोग अलग अलग तरह की lamination देखे होंगे। हम थोड़े यार गरीब आदमी हैं तो हम तरीके से lamination करते हैं। हमारा क्या है ना, कुछ लोगों का रहता है यहाँ पे विनाइल लगाएंगे, कुछ लोग यहाँ पे लेदर लगाएंगे, कुछ लोग कुछ चीज़ें लगाएंगे। अपना क्या है, पर्पस देखा जाता है कि किस पर्पस के लिए मेरे को lamination करनी है। तो दो चीज़ें हैं उसमें, या तो आप खूबसूरती के लिए कर लीजिए या फिर आप मतलब अपना पर्पस हल करने के लिए कर लीजिए। तो मैंने बहुत ही सस्ती और कम चीज़ों का यूज़ किया है इसमें। ये आप जो शीट देख रहे हैं ना, ये बच्चों की किताबों के ऊपर में जो हम चढ़ाते हैं ना कवर, ये वो शीट है और किसी भी स्टेशनरी की दुकान पे ये मिल जाती है आपको। दस रुपये ज़्यादा से ज़्यादा एक मीटर आएगी। मेरी मुश्किल से दस मीटर यूज़ हुई है, मतलब मैंने डेढ़ सौ रुपये की ली थी, काफ़ी बच गई है मेरी ये शीट। इसको बोलते हैं टॉक शीट बोलते हैं अंग्रेजी में। और एक मैंने यूज़ किया है Fevicol SR-505। ये आपके बहुत ज़्यादा काम में आ जाएगा। ये डब्बा तीन सौ रुपये का आता है और इसमें से मुश्किल से आपका पचास रुपये का ही जो सॉल्यूशन है वो यूज़ होने वाला है। एक मैंने सीजर ली है और एक कटर लिया था, एक कपड़ा लिया था और एक ब्रश जो पेस्टिंग करने के लिए, ठीक है। ये SR505 का जो डब्बा है ना, आपके बहुत सारे काम में आएगा ये। मतलब जूते वगैरह आपके फट जाते हैं उसमें काम आएगा। तो पहले हमारी गाड़ी कुछ ऐसे दिखती थी, ठीक है। मैंने इनको अच्छे से क्लीन किया था, इस गाड़ी को सैनिटाइज़ किया था बढ़िया तरीके से, एकदम साफ सफाई करी थी पहले नीचे से, ठीक है। अगर आपने मेरी पुरानी वीडियोस देखी होंगी तो आपको पता होगा मेरा मैट बहुत ज़्यादा गंदा था अंदर से, तो उसको धो के मैंने बढ़िया तरीके से एकदम सर्फ एक्सेल से तीन चार बार इसको निकाल के धोया था। धोने के बाद में देख रहे हैं बहुत खूबसूरत लग रहा है, एकदम ब्रांड न्यू टाइप हो जाएगी यार गाड़ी मेरी जब बनेगी ना लास्ट में। और बहुत सस्ते में मैंने काम किया है, आपको सारी वीडियोस में आपने मेरी देखा होगा बहुत ही ज़्यादा सस्ते में काम किया है मैंने। और ये भी जो SR505 का डब्बा आपको मैंने दिखाया ना, ये आपका सोफ़ा कवर वगैरह होते हैं, शूज़ होते हैं, उस पर यूज़ हो जाता है। जैसे मान लो कोई भी रबड़ की चीज़ होगी, कोई भी उस पर यूज़ हो जाएगा। और ये जो शीट है बच्चों की किताबों में कवर चढ़ाने के काम आता है, वही मैंने यूज़ किया है, कोई खास शीट नहीं है। तो इसको क्या किया था मैंने, छोटे छोटे टुकड़ों में पहले काटा था, मतलब साइज़ नाप के। साइज़ नापने के बाद में इसको क्या कीजिए, कपड़ा लीजिए, उसके बाद में इसकी जो सिलवटें हैं ना, ऊपर में जो कर्व्स बन रखे हैं उनको निकाल लो अच्छे तरीके से। और साइज़ का ध्यान रखना है आपको, जितने छोटे पीस मतलब पैनल टू पैनल आप चलेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। अगर आपको करना है तो, आप अगर थोड़े अमीर आदमी हैं तो <laughs> आप मतलब विनाइल का यूज़ कर सकते हैं, सिंथेटिक लेदर का यूज़ कर सकते हैं, जिस चीज़ का भी आपको यूज़ करना है। पर तरीका सेम ही रहता है, तरीका कोई अलग नहीं है पेस्टिंग का। और SR505 की सबसे अच्छी बात यह है, ये फेविकोल की तरह एकदम चिपकता नहीं है, मतलब ये आपके मैट पे निशान नहीं छोड़ेगा। बाद में आप प्लास्टिक शीट आराम से बिना दाग निकाले निकाल सकते हो। तो जो छोटे छोटे पीस मैंने काटे थे उनको भी क्या किया था, फोल्ड करके फिर मैंने आ, मतलब साइज टू साइज इनको पेस्टिंग की थी। मतलब एक ही पैनल को उसको दो तीन बार फोल्ड करके फिर उसके बाद में पेस्टिंग करके धीरे धीरे चिपकाया था मैंने।
अब ये मेरे एक हिस्से पे पोस्टिंग हो, पेस्टिंग हो गई है, मतलब आधा हिस्सा जो इसका मैंने किया था, तो हाफ हाफ करके आप चलेंगे ना तो बहुत बढ़िया रहेगा। एक ही बार में अगर आप पूरी शीट पे इसको SR-505 को लगा दोगे तो फिर होगा ये कि ये शीट बड़ी जल्दी चिपक जाएगी आपस में और आप इसको बाद में निकाल नहीं पाओगे, मतलब शीट खराब हो जाएगी आपकी। तो हाफ हाफ करके चलना, जितना छोटा छोटा करके कर सकते हो उतना छोटा करके आप चलना, ठीक है। एक बार जैसे चिपका दिया, उसके बाद में इसमें बबल्स नहीं छोड़ने हैं, कोई सिलवटें नहीं छोड़नी है, बढ़िया तरीके से पेस्टिंग करनी है ताकि नाइस लुक आए बाद में। और इसकी सबसे अच्छी बात यह है ना, ये दाग बिल्कुल नहीं छोड़ता है। Let us suppose आपको मतलब पेस्टिंग करनी होगी ना तो बाद में निकालोगे तो बिल्कुल दाग नहीं छोड़ेगा। तो ये आपको अभी मैं एक हिस्सा करके दिखा रहा हूँ। एक हिस्से में भी मैंने तीन हिस्से किए थे, मतलब एक शीट पूरी नापी थी मैंने, नापने के बाद में उसके थ्री पार्ट्स किए थे, पार्ट्स करने के बाद में ही मैंने उसको चिपकाया था। अभी मैं क्या कर रहा हूँ ना, जो मेरा दूसरा पार्ट है इसको मैं नीचे ले लूँगा अपने लेफ्ट वाले, लेफ्ट वाले पार्ट के नीचे में। उसका रीज़न ये है कि अगर मतलब थोड़ा बहुत भी गम जो मतलब गोंद होगी वो उसके ऊपर में जाएगी, तो मेरी शीट जो ऑलरेडी लग रखी है उसके ऊपर नहीं चिपकेगी। मतलब कहने का ये है आपको कॉमन सेंस यूज़ करनी है, कॉमन सेंस यूज़ करके ही आप इसको बढ़िया तरीके से कर सकते हो। और सिलवटें बिल्कुल नहीं छोड़नी है, मतलब उसमें थोड़े बहुत कर्व्स नहीं रहने चाहिए, अच्छे से इसको जो है हवा इसकी निकाल देनी है, उसके बाद में ही पेस्टिंग करनी है इसके ऊपर में। आप SR-505 की जगह लेटेक्स भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी एक अच्छा प्रोडक्ट है। कोई और अगर आपको let us suppose heat gun use करनी है वो भी यूज़ कर सकते हैं, पर मेरा कहना मैं थोड़ा सस्ते में काम निपटाने वाला आदमी हूँ, तो हीट गन मेरे को खरीदनी नहीं थी। तो ये सारा काम मेरा हुआ है लगभग सौ, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ रुपये में मेरा काम लगभग हो गया है। पूरी मतलब जितनी भी मेरा पूरा मैट था वो लगभग तीन सौ रुपये में सारा कवर हो चुका है, इंक्लूडिंग जो मैं ब्रश वगैरह की कॉस्ट आपको बता रहा हूँ उसके साथ में। हाँ, लेबर मेरी अपनी थी, मेहनत मेरी अपनी है, वो तो आपको करनी पड़ेगी थोड़ी बहुत। ये जो, ये जो कोने वाला पार्ट है ना, इसको पेस्टिंग करना बहुत ज़रूरी है। यहीं पे सबसे ज़्यादा जूते लगते हैं और यहीं सबसे ज़्यादा जो है मिट्टी वगैरह चिपकती है साथ में। मेरे अंदर प्रॉब्लम ये है ना, मैं मेहनत करके राजी हूँ, मेहनत कर लूँगा मैं, पर पैसा बचाने की कोशिश करता हूँ। कहने का मेरा मतलब ये है, खुद काम करने में जो आनंद मिलता है ना, जो सुख मिलता है ना, वो आप मैकेनिक के पास में जाके या कहीं और जाके कुछ करके नहीं, मतलब उस सुख को प्राप्त नहीं कर सकते। आपके अंदर कुछ ना कुछ दिक्कत रह जाएगी। जब आप खुद अपनी गाड़ी में काम करते हो, एकदम परफेक्ट जॉब होती है वो, आपको हर कोना अपनी गाड़ी का पता होता है कहाँ पे मैंने कमी छोड़ी है, कहाँ पे मैंने अच्छे से काम किया है और किस जगह में मेरे को बाद में प्रॉब्लम आ सकती है, राइट। तो इस तरीके से मैंने हाफ हाफ करके सारे पैनल जो है वो पेस्ट किए थे। अभी जैसे मेरा लास्ट वाला पैनल जो है वो पेस्टिंग हो रहा है और बढ़िया तरीके से मैंने इसको चिपका दिया, बाद में कभी ये प्रॉब्लम नहीं करेगा मेरी गाड़ी में। इससे अच्छा जुगाड़ यार मतलब मेरा कहने का ना मुझे मिला ही नहीं था, तो यही मैंने किया। तो ये लास्ट वाले कोने पे मैंने ऑलरेडी जो गोंद है वो लगा दी है। गोंद लगाने के बाद में आराम से ये चिपक जाएगा। आप करके देखेंगे, मान लो let us suppose अगर आपको करना भी है तो आप छोटा सा टुकड़ा काट के SR-505 लगा के ना उसको लगा के देख सकते हैं, आपको तसल्ली हो जाएगी। ये बिल्कुल आराम से शीट निकल जाती है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आती। आप ये मत सोचना कि एक बार मैंने चिपका दिया तो फिर ये परमानेंट ही चिपका रहेगा। 505 की खासियत सबसे बड़ी ये है, अगर आप इसको लेदर पे चिपकाते हो, मतलब लेदर, लेदर टू लेदर करते हो या फिर विनाइल टू विनाइल करते हो, तब तो ये एकदम बिल्कुल ज़बरदस्त चिपक जाता है। पर अगर कोई और मटेरियल पे आप इसको लगाते हो तो ये जस्ट लाइक ऐसे पीलिंग टाइप रहता है, मतलब आप इसको आराम से बाद में पील कर सकते हो बहुत ही तसल्ली से।
आप देख रहे हैं इतनी बढ़िया फिनिश आई है मेरी गाड़ी में। अभी तो क्या है कि लाइट के कारण ये चमक रहा है बहुत ज़्यादा, पर इतनी बढ़िया फिनिश मैंने दी थी। अब कीचड़ में कभी भी, मतलब ऐसे बरसात का टाइम है, कोई भी जूते पहन के, अगर गीले जूते पहन के भी इसके ऊपर मैं चढ़ जाता है ना, तब भी मेरी गाड़ी में कोई समस्या नहीं आने वाली है। मान लो आप कितना भी कीचड़ में पैर रख के आए होंगे तो खाली आपको बाद में पोछा मारना है, बिल्कुल पानी लगा के साफ़ हो जाएगा। जैसे छोटा सा दाग है, हल्का सा कपड़ा मारेंगे, कपड़ा मारने के साथ बाद में ये साफ़ हो जाएगा। और लेट सपोज पानी वगैरह भी गिर जाता है तो वो भी मैट के अंदर नहीं जाएगा, ये बहुत बढ़िया काम कर देगा। तो मेरे को ये करना था तो मैंने अच्छे तरीके से किया है। जितने भी नट्स वगैरह थे, बोल्ट्स वगैरह थे, वहाँ पे अच्छे से स्पेस काट के ही करेंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा। थोड़ी सी मेहनत लगेगी सर, पर बाद में जो तसल्ली आएगी ना, जो मन को शांति मिलेगी। कोई भी यार होता क्या है ना, कोई रिश्तेदार वगैरह कोई जूते पहन के, गंदे जूते पहन के अंदर घुस जाता है ना, तो हमारी धक धक करने लग पड़ती है कि अरे यार गंदा कर देगा पूरा। तो ये सारा क्लीन हो गया मामला एकदम ज़बरदस्त। तो आशा करता हूँ ये छोटी सी वीडियो और छोटी सी मेहनत आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।